नमस्कार, आपका स्वागत है। भगवान श्री कृष्ण ने bhagwat geeta में यह उपदेश दिया है कि मनुष्य के द्वारा किए गए कर्म, चाहे वो बुरे कर्म हो या अच्छे कर्म, वे उसके आने वाले भविष्य को तय करते हैं। श्री कृष्ण कहते हैं, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, मा कर्म फल हेतुर्भुर्मा ते संगोस्त्व कर्मणि। इस श्लोक के अनुसार मनुष्य को उसके कर्म पर ही अधिकार है, ना कि कर्म के फल पर। मनुष्य को इस जीवन में कर्म करते रहना चाहिए। उसका धर्म है कि कर्म करते रहना, ना कि फल की कामना करना। श्री कृष्ण अर्जुन को समझाते हैं कि इस जीवन चक्र में आत्मा को चौरासी लाख योनियों में जन्म लेने के बाद मनुष्य का शरीर प्राप्त होता है। इसलिए मनुष्य को अच्छे कर्म ही करने चाहिए, जिससे उसका आने वाला भविष्य और अगला जन्म भी आनंद पूर्वक निकल सके। इंसान के द्वारा किए जाने वाले बुरे कर्म न केवल उस पर प्रभाव डालते हैं, बल्कि उसके साथी जन और परिवार पर भी इसका गहरा प्रभाव पड़ता है। किसी मनुष्य के द्वारा किए जाने वाले पाप का फल उसे और उसके परिवार के साथ आने वाली पीढ़ियों को भी भुगतना पड़ता है। किसी पिता के द्वारा किए गए बुरे कर्म उसके पुत्र को भी भुगतने पड़ते हैं। किसी को धोखा देकर पाए गए धन का उपयोग करने से या उसका उपभोग करने वाले के पूरे परिवार पर इसका प्रभाव पड़ता है और उन्हें भी इस कर्म की सजा मिलती है। जैसा कि कहा गया है, जैसा बीज बोओगे वैसा ही फल पाओगे। उसी प्रकार अगर मनुष्य इस जन्म में पाप वाले कर्म करता है, जैसे चोरी, हत्या, बलात्कार, मांसाहार इत्यादि, ये सभी बुरे कर्म हैं और इनका फल भी बुरा ही मिलता है। अगर मनुष्य के पाप उसके अच्छे कर्मों से भी ज्यादा होते हैं तो उसका परिणाम उस मनुष्य को इस जन्म के साथ अगले जन्म तक भुगतना पड़ता है। श्री कृष्ण ने bhagwat geeta में मनुष्य के कर्म फल का संपूर्ण ज्ञान दिया है। केशव बताते हैं कि जो मनुष्य अधिक पाप करता है उसका फल देने के लिए भगवान उसकी बुद्धि का हरण पहले ही कर लेते हैं और उसके बाद उसे संकट के बादलों में धकेल देते हैं। श्री कृष्ण के अनुसार जो मनुष्य पाप करता है वह इस संसार में अकेला रह जाता है, चाहे उसका शरीर पंच तत्वों में विलीन हो जाए, लेकिन उसका अंतर्मन सदैव के लिए नरक की आग में भटकता है। वह नरक में दी जाने वाली यातनाओं को सहता रहता है। श्री कृष्ण अर्जुन को समझाते हुए कहते हैं, देर सवेर मनुष्य को उसके पापों के कर्म की सजा अवश्य मिलती है। इन पापों में जो व्यक्ति भागीदार होता है उसे भी सजा का भुगतान करना पड़ता है। चाहे पाप कर्म छोटा हो या बड़ा, उसे इसकी संपूर्ण सजा मिलती है। जैसे गेहूं के साथ संलग्न रहने से घुन भी पिसता है, उसी प्रकार पापी के साथ रहने वाले सदस्य भी उसके साथ पाप के भागीदार हो जाते हैं, चाहे उनका दोष हो या ना हो।
उन्हें इसकी सजा मिलती है। अपने कर्मों को करने के बाद उसके फल भोगने के लिए प्रसन्न रहना चाहिए। मनुष्य को अपने कर्मों से कर्मों को काटना चाहिए। संसार में सुखी जीवन को पाने के लिए मनुष्य को अच्छे कर्म करने चाहिए ताकि इससे स्वयं और उसका परिवार सुखी जीवन व्यतीत कर सके। इस संसार में हमें कोई देखे या ना देखे, स्वयं श्री कृष्ण हमें देख रहे हैं। हमारा सारा लेखा जोखा उनके पास है। हमारे द्वारा किए गए कर्म हमारा और हमारे परिवार का भाग्य तय करते हैं। अच्छे कर्म करने से सुखी जीवन और आनंद की प्राप्ति होती है। बार बार जन्म मृत्यु के चक्र से भी निजात मिलता है। इस जन्म में अच्छे कर्म करके ईश्वर के पास जाना ही मनुष्य की नियत में होना चाहिए। तो दोस्तों, इस प्रकार से भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को समझाते हैं कि एक मनुष्य द्वारा किए गए पापों की सजा उसके साथ रहने वाले लोगों को कैसे भुगतनी पड़ती है। इसलिए कोई भी पाप करने से पहले अपने परिवार के बारे में अवश्य सोचें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, कमेंट में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।